हेलो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 3.9। क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं what does atomic radius and ionic radius really mean to you. पूरा ही थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, हमें इसे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। चलिए सॉल्व करते हैं इसे हम लोग। देखिए सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि एटॉमिक रेडियाई क्या है, फिर उसके बाद समझेंगे आयनिक रेडियाई क्या है। देखिए अगर हम लोग बात करें एटॉमिक रेडियाई की, तो एटॉमिक रेडियाई जो होती है वो एटम के साइज़ के बारे में बताती है। अब एटम कई तरीके का हो सकता है। अगर हम कंसिडर करें कि एटम हमारा कैसा है, नॉन मेटेलिक है, ठीक है, यानी वो मेटल नहीं है, तब एलिमेंट जो होगा उसकी हम एटॉमिक रेडियाई मेजर करेंगे। The distance between two atoms when they are bound together by a single bond in a covalent molecule, यानी किसी कोवेलेंट मॉलिक्यूल में जो वो बॉन्ड द्वारा जुड़े होंगे उसके बेस पर हम क्या करेंगे, उन्हें उनकी रेडियाई निकालेंगे। ठीक है, जो डिस्टेंस होगा दोनों एटम के न्यूक्लियस के बीच उसका हाफ क्या कहलाएगा, हमारी कोवेलेंट रेडियाई। देखिए ये हमने क्या, क्या ले रखा है यहाँ पर, एक क्लोरीन लिया और एक क्लोरीन लिया है, दोनों क्लोरीन ने एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग रख, कर रखी है और कोवेलेंट बॉन्ड बनाया हुआ है ये वाला। देखिए ऑर्बिटल क्या कर रखा है, ऑर्बिटल ने ओवरलैपिंग। तो अगर हम बात करें कि ये एक क्लोरीन का न्यूक्लियस है, ये दूसरी क्लोरीन का न्यूक्लियस है, तो इन दोनों के बीच की कोई डिस्टेंस होगा, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा उसका हाफ क्या कहलाएगा, वो हमारी कहलाएगी कोवेलेंट रेडियाई। यानी जो कोवेलेंट रेडियाई होती है वो किसी कोवेलेंट मॉलिक्यूल में कोवेलेंट बॉन्ड द्वारा जुड़े जो एटम होते हैं उनके दोनों न्यूक्लियस के बीच के डिस्टेंस का हाफ क्या होता है, कोवेलेंट रेडियस होती है। तो वही लिखा हुआ है यहाँ पर कि one practical approach to estimate the size of an atom of a non-metallic element is to measure the distance between two atoms when they are bound together by a single bond in a covalent molecule, and from the value the covalent radius of the element can be calculated. यानी हम लोग किसी कोवेलेंट मॉलिक्यूल के अंदर अगर हमें उन दोनों न्यूक्लियस के बीच की दूरी पता हो जो कोवेलेंट बॉन्ड द्वारा एटम जुड़े हुए हैं, तो उससे हम क्या कर सकते हैं, कोवेलेंट रेडियस निकाल सकते हैं। यानी नॉन मेटेलिक एलिमेंट जो होंगे उनकी होगी कोवेलेंट रेडियाई कोवेलेंट बॉन्ड द्वारा जुड़े हुए मॉलिक्यूल में। ठीक है, लेकिन अगर हम बात करें मेटल्स की, तो मेटल्स में क्या होता है, हम लोग डिफाइन करते हैं इसमें इसे मेटेलिक रेडियस के रूप में। तो मेटेलिक रेडियस क्या लिखी हुई है कि which is taken as a half the nuclear internuclear distance separating the metal core in the metallic crystal. अगर हमें मेटेलिक रेडियस निकालनी है तो जो मेटल में हमारे मेटल्स मौजूद हैं, मेटल एटम, उनके इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस के आधार पर हम निकालेंगे। इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस देखिए क्या है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि मेटल के अंदर बॉन्डिंग कैसे होगी। ये एक तरीके की बॉन्डिंग को समझाया गया है जो कि इलेक्ट्रॉन सी मॉडल के आधार पर यहाँ पे बनाया हुआ है मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, <clears throat> यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा ये एक मेटल है। मेटल जब इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है तो इलेक्ट्रॉन डोनेट करने के बाद ये कहाँ गया, उसके बीच में आ गया, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रॉन जो बताता है इलेक्ट्रॉन सी मॉडल कि ये इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो एक इलेक्ट्रॉन सी के रूप में मौजूद रहते हैं और मेटल उनके अंदर क्या रहता है, इमर्स्ड रहते हैं, तो वही इमर्स्ड हैं। तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे थे, यहाँ पर हम कह रहे थे कि जो मेटल हैं उनके इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस हमें पता हो। देखिए हमने यहाँ पे माना है एक कॉपर है, ये दूसरा कॉपर है, इनके बीच का इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस मतलब जो दो पड़ोस में मेटल मौजूद हैं नेबरिंग एटम, उनके बीच का जो डिस्टेंस है ये इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस ये कितना है, 256 पिकोमीटर। तो अगर हम मेटेलिक रेडियस की बात करेंगे तो इसका हाफ क्या कहलाएगा, 128 पिकोमीटर जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, मेटेलिक रेडियाई, ठीक है। तो जब हम मेटेलिक रेडियाई की बात करते हैं तो मेटेलिक रेडियाई कैसे निकाल सकते हैं, half the internuclear distance separating the metal. जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है उसका हाफ क्या कहलाएगा, हमारी मेटल की मेटेलिक रेडियस, ठीक। For simplicity we use the term atomic radius. अब हम इसे आसान करने के लिए क्या करते हैं, कोवेलेंट रेडियाई या मेटेलिक रेडियाई हो, दोनों को ही सिंपल शब्दों में, साधारण शब्दों में कहते हैं एटॉमिक रेडियाई कहते हैं। जबकि अगर हम मेटल की बात कर रहे होंगे तो वहाँ पे मेटेलिक रेडियाई होगी, और जब हम बात करेंगे नॉन मेटल की तो वहाँ पर हम लोगों का संदर्भ होगा किससे, कोवेलेंट रेडियाई से। तो एटॉमिक रेडियाई जो होगी वो can be measured by x-ray और अदर स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड। देखिए एटम बड़ा ही छोटा पार्टिकल है, उसकी एटॉमिक रेडियाई बड़ी आसान तरीका नहीं किया, आपने टेप लिया और उससे क्या कर दिया, उसको मेजर कर लिया। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें प्रैक्टिकल अप्रोच करना पड़ेगा। उसके लिए काफ़ी बड़े-बड़े अपरेटस होते हैं स्पेक्ट्रोस्कोपी के, उसके आधार पर हम क्या करते हैं, एटॉमिक रेडियाई निकालते हैं, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है कि एक्सरे और अदर स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड से हम एटॉमिक रेडियाई को कैलकुलेट कर सकते हैं। देन बात करते हैं कि पीरियोडिक टेबल में कैसे चेंज होती है। तो देखिए यहाँ पर मैंने पीरियोडिक टेबल ड्रॉ कर रखी है। पीरियोडिक टेबल में हम जानते हैं कि ये हमारे क्या होते हैं, ये पीरियड होते हैं, राइट। वन पीरियड फर्स्ट हो गया, सेकंड, देन थर्ड, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठा, सातवां, टोटल सात पीरियड होते हैं, राइट। और ये जो खड़ी खड़ी लाइन दिख रही है, शुरुआत की दो एस की होती हैं, लास्ट की छः पी की होती है, बीच की दस डी की होती हैं। तो यानी, यानी कितनी हो गए टोटल, दो छः आठ और बीच के दस कितने हो गए, अट्ठारह, ठीक है। एफ को हम लोग नीचे लिखते हैं। तो देखिए अगर हम बात करें एटॉमिक रेडियाई की, तो अगर हम लोग इधर से इधर जाएं तो अगर पहला पीरियड होगा तो न्यूक्लियस दिखाई देगा उस हमें, और क्या होगा, न्यूक्लियस दिखाई देगा, और न्यूक्लियस के बाद क्या होगा, एक शेल। अगर हम बात करें दूसरे पीरियड की, तो दूसरे पीरियड में क्या होगा, न्यूक्लियस होगा, एक शेल और कितने शेल होंगे, दो शेल होंगे। जितने शेल होते हैं उतने ही क्या होते हैं, सब शेल।
ठीक है, अगर हम लोग बात करें, ये दूसरा शेल हमारा है, दूसरा पीरियड मतलब दो शेल, तो यहाँ पर एटॉमिक नंबर तीन वाला होगा, फिर एटॉमिक नंबर चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। पीरियड में हम लोग लेफ्ट टू राइट जाते हैं, तो लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, तो लेफ्ट टू राइट जाने पर क्या हो रहा है कि तीन एटॉमिक नंबर वाला जो है उसमें तीन इलेक्ट्रॉन है और तीन बीच में क्या होंगे, प्रोटॉन होंगे। सिमिलरली अगर जो चार एटॉमिक नंबर वाला एलिमेंट है उसमें चार इलेक्ट्रॉन, चार प्रोटॉन, पाँच इलेक्ट्रॉन, पाँच प्रोटॉन, ठीक है, छः इलेक्ट्रॉन, छः प्रोटॉन होंगे बीच में, सात इलेक्ट्रॉन, सात प्रोटॉन बीच में होंगे, आठ इलेक्ट्रॉन, आठ प्रोटॉन बीच में होंगे, ठीक, नौ प्रोटॉन और नौ इलेक्ट्रॉन होंगे, जैसे कि दस इलेक्ट्रॉन बीच में दस प्रोटॉन होंगे। यानी आप देख रहे हैं जब हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो नंबर ऑफ शेल जो है ये क्या रह रहा है, कांस्टेंट रह रहा है, लेकिन बीच में प्रोटॉन बढ़ रहा है, जब प्रोटॉन बढ़ेगा तो पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, वो पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा तेज़ी से, जिससे इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा और एटॉमिक रेडियाई क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। इसीलिए पीरियड में जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो एटॉमिक रेडियाई क्या होती है, डिक्रीज कर जाती है। जनरली एटॉमिक रेडियाई क्या होती है, डिक्रीज है, ठीक। अगर हम बात करें ग्रुप की, बड़ा ही आसान तरीका है ग्रुप में, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, जो सात हमारे पीरियड हैं दरअसल सात शेल को रिप्रेजेंट करते हैं। पहले पीरियड में न्यूक्लियस एक शेल, दूसरे पीरियड में न्यूक्लियस एक दो शेल, तीसरे पीरियड में न्यूक्लियस तीन शेल, चौथे पीरियड में न्यूक्लियस कितने शेल होंगे, चार शेल। यानी ऊपर से नीचे जाएंगे, डाउन the group जाएंगे, नंबर ऑफ शेल इंक्रीज करेंगे, न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन के बीच की दूरी बढ़ जाएगी, इसे डिस्टेंस को क्या कहते हैं, एटॉमिक रेडियाई, और एटॉमिक रेडियाई भी क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी। इसलिए जनरली जब हम पीरियोडिक टेबल में ऊपर से नीचे जाते हैं तो एटॉमिक रेडियाई क्या होती है, इंक्रीज होती जाती है। ध्यान रखिएगा, जनरली टर्म लगाना ज़रूरी है, कहीं कहीं पर एक्सेप्शन होता है, ठीक है। Then next बात करते हैं हम लोग, ये देखिए हमने ग्राफ ड्रॉ कर रखा है कि अगर नीचे एटॉमिक नंबर है और इधर क्या है, एटॉमिक रेडियस, ठीक है। तो एटॉमिक नंबर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो यहाँ पर रेडियस देख रहे होंगे आप डिक्रीज हो रही है। जैसे मान लीजिए बेरिलियम है, lithium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. Atomic radii क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। और डिक्रीज हो रही है क्यों, क्योंकि ये पीरियड के लिए बना हुआ, variation of atomic radius with atomic number across the second period, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, ये सेकेंड पीरियड के है। इसीलिए जब हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे एटॉमिक रेडियस क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, उसी के लिए क्या बना हुआ है, ग्राफ। बात करते हैं आयनिक रेडियाई। तो आयन की रेडियाई, आयनिक रेडियाई कैसे बनेगा ion, removal of an electron from an atom, किसी एटम से जब हम इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे तो क्या बनता है, कैटायन, और जब इलेक्ट्रॉन दे देंगे तो क्या बनेगा, एनायन। कैसे कैटायन एनायन बनता है उसके लिए एक अलग वीडियो बनाई है, आप देख सकते हैं उसको, ठीक है। फिर नीचे लिखा हुआ है the distance from nucleus of an ion up to that point at which nucleus has its effect on its electron cloud, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, नोन एज आयनिक रेडियाई। देखिए क्या मतलब है इसका। इसका मतलब सिंपली ये है कि अगर हम बात करें किसी आयन की, तो आयन के न्यूक्लियस से उस पॉइंट तक की दूरी जहाँ पर इस न्यूक्लियस का जो इफेक्ट है उसके इलेक्ट्रॉन क्लाउड पे क्या हो रहा हो, पड़ रहा हो, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, आयनिक रेडियाई। आयन देखिए कब कब बनता है, जब कोई एटम या तो इलेक्ट्रॉन दे दे या तो इलेक्ट्रॉन ले ले, एक्सेप्ट कर ले, तो इसके चारों ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड आ जाता है। ऐसे बहुत सारे आयन होंगे, उनके चारों इलेक्ट्रॉन क्लाउड होगा। अब इसका हम कैसे पता करेंगे कि इलेक्ट्रॉन, ये वाला इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस का, हम ऐसे पता करेंगे कि अगर इस न्यूक्लियस का इफेक्ट इस इलेक्ट्रॉन पर पड़ रहा है, ठीक है, तो वो क्या होगा, वो इलेक्ट्रॉन इस एटम को बिलोंग करता है। तो इसीलिए सिंपली कहते हैं कि न्यूक्लियस से उस पॉइंट तक की दूरी, यानी उस पॉइंट तक का जो डिस्टेंस होगा जहाँ पर न्यूक्लियस का इफेक्ट उसके इलेक्ट्रॉन क्लाउड पर पड़ रहा हो, यानी ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इसके इन्फ्लुएंस में है, वो डिस्टेंस क्या कहलाती है हमारी, आयनिक रेडियाई कहलाती है। Then लिखा हुआ है a cation is smaller than its parent atom. Cation जो होता है वो अपने पेरेंट एटम से स्मॉलर होता है। क्यों होता है? क्योंकि लिखा हुआ है it has fewer electron while its nuclear charge remains the same. देखिए सिंपल से समझिए, जैसे मान लीजिए अगर सोडियम की हम लोग बात करें, एटॉमिक नंबर कितना होता है 11, तो इसके अंदर प्रोटॉन कितने होंगे 11, इलेक्ट्रॉन कितने होंगे 11, ठीक। अगर हम लोग बात करें इलेक्ट्रॉन एक दे दे तो एन ए प्लस बन जाएगा, प्रोटॉन कितने रहेंगे अभी भी 11 रहेंगे, इलेक्ट्रॉन एक दे दिया तो इलेक्ट्रॉन कितने बचेंगे 10। तो देखिए इसमें 11 प्रोटॉन 10 इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं, 11 प्रोटॉन 11 इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं। न्यूक्लियर चार्ज तो सेम है लेकिन इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, कम हो गए। जब इलेक्ट्रॉन कम हो गए तो उसी अट्रैक्शन फोर्स से न्यूक्लियर चार्ज इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर क्या करेगा, तेज़ी से पुल करेगा, तेज़ी से पुल करेगा तो ये डिस्टेंस जो है वो घट जाएगा, और जब घट जाएगा तो रेडिया भी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। इसीलिए जो होता है कैटायन की रेडिया है उसके पेरेंट एटम से क्या होती है, छोटी होती है, क्योंकि जो हमारा पेरेंट आयन बनेगा उसमें इलेक्ट्रॉन कम हो जाएंगे और जबकि न्यूक्लियर चार्ज क्या रहेगा सेम, तो न्यूक्लियर चार्ज तेज़ी से इलेक्ट्रॉन को खींचेगा और आयनिक रेडिया घट जाएगी। The size of an anion, जबकि एनायन की बात करें, will be larger than that of parent atom. Parent atom से इसका साइज लार्जर होता है, क्यों? क्योंकि because the addition of one electron or more electron would result in increase repulsion among the electron and decrease in effective nuclear charge. Effective nuclear charge घट जाएगा, कैसे घट जाएगा चलिए देखते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए क्लोरीन है, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है 17 होता है, प्रोटॉन कितने होंगे 17 होंगे, इलेक्ट्रॉन कितने होंगे 17 होंगे। बात करें जब इसको हमने एक इलेक्ट्रॉन दे दिया तो प्रोटॉन अभी भी 17 है, इलेक्ट्रॉन एक बढ़ गया यानी 18 हो गया। न्यूक्लियर चार्ज तो उतना ही रहा हमारा, ठीक है। लेकिन देखिए यहाँ पे क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक बढ़ गया। जब इलेक्ट्रॉन बढ़ गया, मान लीजिए न्यूक्लियस है और इलेक्ट्रॉन पहले कितने भी रहे होंगे, हम पहले वाले नहीं ड्रॉ कर रहे हैं, मान लीजिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन और एक्स्ट्रा आ जाए, ठीक है, तो ये जो रिपल्शन लगेगा वो रिपल्शन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जब रिपल्शन बढ़ जाएगा तो अंदर वाले इलेक्ट्रॉन बाहर वाले इलेक्ट्रॉन को दूर भागेगा, भाग जाए यहाँ से, ठीक है।
जैसे ये न्यूक्लियस है हमारा, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, ये न्यूक्लियस है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन और बढ़ जाए, ये बढ़ गया तो रिपल्शन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जब रिपल्शन बढ़ जाएगा तो इलेक्ट्रॉन को दूर भगाएगा, और जब दूर भगाएगा तो न्यूक्लियस से आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन के बीच की दूरी बढ़ जाएगी और कॉन्सिक्वेंटली रेडियाई भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। इसलिए कैटायन की रेडियाई उसके एटम से छोटी होती है, जबकि एनायन की रेडियाई उसके एटम से क्या होती है, बड़ी होती है। तो ये था हमने समझा एटॉमिक रेडिया और आयनिक रेडियाई को, जो कि हमसे क्वेश्चन पूछ रहा था। होपफुली आपको सोल्यूशन समझ में आया हो। समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।